तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। इसमें क्या है कि एक solenoid है हम लोग के पास, जो, अ, उस solenoid में 2000 टर्न्स हम लोग के पास दिया हुआ है और क्रॉस सेक्शनल एरिया भी दिया हुआ है और करंट भी फ्लो हो रहा है 2 एम्पियर का और perpendicular to plane of its length is suspended, मतलब एक बात दिया गया है, जैसे एक solenoid है, ये हमारे पास solenoid है, परपेंडिकुलर टू लेंथ, लेंथ के परपेंडिकुलर एक थ्रेड लगा के मैं इसको मैग्नेटिक फील्ड में बांध दिया। अब मैग्नेटिक फील्ड किधर है और कितना है वो भी दिया हुआ है, यूनिफॉर्म है मैग्नेटिक फील्ड और वो इतना टेस्ला है जो कि एक्सिस से 30 डिग्री पर है solenoid के। तो torque experienced by the solenoid, अगर कोई कॉयल है, अगर मैग्नेटिक फील्ड है तो उस पर टॉर्क का फार्मूला क्या होता है, उस पर टॉर्क का फार्मूला होता है टॉर्क एम क्रॉस बी, तो ये होता है टॉर्क वेक्टर फॉर्म में। अब एम जो होता है N I A magnetic moment और बी साइन थीटा, ये आ जाएगा स्केलर फॉर्म में। तो ये जो है टॉर्क एक्सपीरियंस बाई द, या इसको हम ऐसे भी लिखते हैं M B sine theta, where M is the magnetic dipole moment है, ठीक है। तो ये तो फार्मूला है। अब solenoid पहले क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं, ठीक है। आ, आ, ऐसा नहीं कि जल्दी जल्दी हम लोग फार्मूला लगा के सिर्फ सॉल्व करते हैं, तब तुम कभी भी तुम फिजिक्स नहीं सीख सकते, नहीं तुम्हारा कभी सिलेक्शन होगा। मतलब मैं सच बताता हूँ, कभी सिलेक्शन नहीं हो सकता अगर दो चार फार्मूले लगा के उसको रट के आ, याद करने के अप्लाई करोगे तो। उस चीज़ को समझो एक्चुअल में फिजिक्स है क्या, क्योंकि वही प्रॉब्लम आगे आएगा। तो जब तुम समझे जाओगे चीज़ों को तो बार बार तो और लगा लोगे क्वेश्चन ना, क्वेश्चन तो लाखों बनेंगे भाई यार, क्वेश्चन की कोई लिमिट थोड़ी है। तो यहाँ से अगर एक लेंथ के परपेंडिकुलर हमने solenoid लगा दिया और इसमें हमने करंट फ्लो करा दिया मान लो ऐसे, और ये solenoid की एक्सिस है, अब इस एक्सिस से हमने मैग्नेटिक फील्ड बी जो अप्लाई कर दिया वो एक्सिस से 30 डिग्री पर है, ये वाली चीज़। तो एक्सिस से 30 डिग्री पर एक मैग्नेटिक फील्ड लगा दिया, तो ये कितना टॉर्क फील करेगा और किधर उस टॉर्क की वजह से किधर रोटेट करेगा, वो इस चीज़ को हम लोग समझते हैं, ठीक है। अब ये जो solenoid है that is equivalent to bar magnet, ये एक solenoid जो है वो बार मैग्नेट के इक्विवेलेंट है। तो ये इस solenoid को अगर मैं हटा के कि यहाँ से बार मैग्नेट लगा दूं तो कोई मुझे ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, क्योंकि ये solenoid बार मैग्नेट के इक्विवेलेंट होता है। इधर मैं साउथ पोल कर दूं, इधर मैं नॉर्थ पोल कर दूं, तो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट की यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन तो ऐसे ही होगी आई, मैग्नेटिक फील्ड बी तो ऐसे है, लेकिन मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन साउथ से नॉर्थ होती है, तो मैग्नेटिक मोमेंट की डायरेक्शन ऐसे है और ये दोनों, इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो 30 डिग्री है।
क्लियर है? तो <clears throat> हॉरिजॉन्टल पे uniform magnetic field making angle 30 degree with the axis of the solenoid. तो ये जो एक्सिस ऑफ solenoid है उससे 30 डिग्री पर मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है। अब ये हमेशा याद करना कि ये इस पे किधर घूमेगा वो चीज टॉर्क डिसाइड करेगा ना भाई, एम क्रॉस बी डिसाइड करेगा। तो मैग्नेटिक मोमेंट इधर है और बी इधर है, तो ये हमेशा मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल होना चाहता है मैग्नेट या solenoid, क्योंकि उस वक्त उसकी एनर्जी मिनिमम होती है, इक्विलिब्रियम तभी अटेंड होता है। तो ये जो solenoid है अगर बोर्ड के प्लेन में अगर देखोगे तो ये अगर ऐसे घूमेगा, इस तरह से रोटेट करेगा, ठीक है। ये कौन सा रोटेशन है, इस तरह से एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेगा। क्यों रोटेट करेगा कि इस वाले पे मैग्नेटिक फील्ड इधर है, मैग्नेटिक फील्ड इधर है, तो मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ पोल इधर है, तो नॉर्थ पोल इनमें रिपल्सन हो जाएगा, इस पे फोर्स F1 इधर लगेगा और इस पे फोर्स F2 इधर लगेगा। तो कुल मिला के ये दोनों फोर्स एक टॉर्क कपल क्रिएट करेंगे इस solenoid पे, और ये इसको आ, इस वाले एम क्रॉस बी की डायरेक्शन में रोटेट करा देंगे। क्लियर है? तो आ, इस तरह से इसका रोटेशन होगा और वो कितना मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क होगा उसकी हमें वैल्यू निकालना है। तो अब इसके बाद सवाल कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है और डायरेक्ट फार्मूला बेस है और वैल्यू रख दो तो टॉर्क की वैल्यू आ जाएगी, एम की वैल्यू डालो, एन की वैल्यू डालो तो टू थाउजेंड और मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से करंट की वैल्यू डालो टू एम्पियर, और यहाँ से हमने एरिया cross section one point five into ten की पावर माइनस फोर मीटर, और यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू डालो फाइव इंटू टेन की पावर माइनस टू, और साइन थर्टी, तो साइन थर्टी कितना होता है, sine thirty one by two, तो sine thirty one by two से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये मल्टीप्लाई कर लो तो वन बाई टू। अब यहाँ से जब तुम सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा पाँच, यहाँ से आ जाएगा पाँच टू, पाँच दूना ये five multiplied by two, five two जा यहाँ से टेन और मल्टीप्लाइड बाई ये टू, और इस टू ने इस टू को ख़त्म कर दिया और कितने जीरो कम हो गए। अब यहाँ से एक दो तीन जीरो यहाँ से कम हुए, तो यहाँ से दो और तीन टेन की पावर माइनस थ्री, और यह आ जाएगा वन पॉइंट फाइव और एक जीरो टेन की पावर ए माइनस टू यहाँ से, तो यह आ जाएगा वन पॉइंट फाइव इंटू टेन की power minus two, that is C option.